हेले दोस्तों स्वागत है आपका एक नई सांदार वीडियो में तो दोस्तों प्रयागराज रिवर्फरंट के लिए नौ घाट हुए चैनित पुराने यमुनापुल से अरेल तक होगा निर्माड 2025 महाकुम के पहले तयार होगा 1500 करोण की लागत आएगी महाकुम 2025 के पहले रिवर्फरंट भी बनकर तयार हो जाएगा इसके लिए प्रयागराज मेला प्राधिकरण की ओर से निशनल मिशन फार कलीन गंगा यानि एन्म सीजी की ओर से सिचाई विभाव से प्रस्ताओं मांगा गया है प्रात्मिक सर्वे में यमुना के किनारे 9 घाटों का चैन किया गया है इसके लिए एन्म सीजी की टीम को सोमवार को प्रयागराज आई थी टीम ने घाटों का निरच्छन किया है महाकुम के पहले प्रयागराज की सूरत बदलने के तमाम प्रस्ताओं कर लिए गये है इसमें प्रमुक प्रस्ताओं रिवर्फरंट का है लगभग 15 करोन की लागत से यमुना के किनारे इसे बनाया जाएगा प्रयागराज मेला प्राधिकरन की पिछली बैठग में प्रस्ताओं तयार किया गया इसे एन एम सीजी की और सिचाई विभाग को लेकर ब्रिश्तित रिपोर्ट मागी गई प्राधिक सर्वे में यहां आया कि गंगा के किनारे के छेत्रों में बहुत निर्माण संभव नहीं है क्योंकि यहां हर साल बाड की इस्तिती बनी रहती है लेकिन नैनी की और पुराने यमनब्रिश से अरेल तक की इस्तिती ठीक रहती है इसलिए इसी छेत्र में रिवर फरंट बनाया जाएगा सोमवार को एन एम सीजी की तीन सदसी टीम प्रियागराज आई थी